ओम शांति। मकर सक्रांति की सभी भाई बहनों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। मकर सक्रांति वर्ष का पहला ऐसा त्योहार है जो भारत के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से, अलग-अलग तरीकों से मनाया जाता है। जैसा कि हम देखते हैं, हरियाणा और पंजाब में लोहड़ी नाम से, केरल में पोंगल नाम से और उत्तर प्रदेश में खिचड़ी नाम से यह त्योहार मनाया जाता है। इस त्योहार पर हम यह मानते हैं कि सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण की ओर प्रवेश करते हैं, अर्थात सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं। इसे बड़ा ही शुभ माना जाता है, तो इसीलिए इसका नाम मकर सक्रांति के नाम से जाना जाता है। संक्रांति अर्थात क्रांति, ऐसी क्रांति जो अंधकार से रोशनी की ओर ले जाती है। ऐसा माना जाता है इस दिन से सूर्य तिल तिल बढ़ने लगता है, अर्थात अंधकार से सोजरे की ओर हम जाने लगते हैं, जो हमारे लिए भी शुभ होता है और प्रकृति के लिए भी शुभ होता है। सूर्य की गर्मी दिन ब दिन दिन ब दिन बढ़ती जाती है। इस दिन इस त्योहार को अनेक रूपों से मनाया जाता है, जिसमें से कुछ विशेष रूप हम आज जानेंगे। पहला, इस दिन तिल का महत्व। तिल का महत्व यदि पौराणिक दृष्टि से देखें तो ऐसा माना जाता है कि एक समय सूर्य अपनी पत्नी छाया पर कुछ गलत दोषारोपण कर रहे थे, तब पुत्र शनि की दृष्टि सूर्य पर पड़ी तो सूर्य को क्षय रोग हो गया। तो उस दिन से ऐसा माना जाता है कि सूर्य और शनि एक दूसरे के अपोजिट अर्थात दुश्मन हैं। पर यमराज भी सूर्य का पुत्र था। यमराज ने तपस्या कर सूर्य के क्षय रोग को समाप्त किया और सूर्य को अर्थात अपने पिता को कहा कि जाओ, शनिदेव से माफी मांगो, क्योंकि जब शनि ने सूर्य देव को घूर कर देख लिया था, उन्हें क्षय रोग हो गया था, तो सूर्य देवता ने उन्हें श्राप द्वारा श्रापित कर भस्म कर दिया था। तो उनके घर भी अर्थात शनि राशि भी जल गई थी, जिसमें कुछ तिल्ली बची, तो शनि अपने साथ तिल्ली को लेकर चले गए। फिर जब सूर्य शनि से माफी मांगने उनके घर अर्थात मकर राशि में प्रवेश किया, तो शनि से जब वे माफी मांगने गए तो शनि जो तिल्ली बचाकर लाए थे वे तिल्ली उन्हें उपहार स्वरूप दी, अर्थात तिल्ली द्वारा उनका स्वागत किया। तो इस दिन को अत्यधिक शुभ माना जाता है। इस दिन देवी देवताओं के लिए भी अत्यधिक शुभ दिन होता है, क्योंकि अंधकार से प्रकाश की ओर हम जाते हैं। इस दिन को वर्ष का सबसे अधिक ठंडा दिन माना जाता है। इस दिन के बाद तिल तिल करके गर्मी बढ़ने लगती है, इसीलिए इस दिन तिल का महत्व माना जाता है। कहा जाता है कि मकर सक्रांति का दिन पूरे वर्ष में सबसे ठंडा दिन होता है और यह तिल गर्म व कड़वा है, परंतु इस तिल का महत्व गर्म होने से अधिक है और तिल से इसकी तुलना इसलिए भी की गई है क्योंकि इस दिन जो सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर और दक्षिणायन से उत्तरायण की ओर बढ़ता है, अर्थात अंधकार से प्रकाश की ओर बढ़ने लगता है, वह धीरे-धीरे तिल के समान उसका आकार भी बढ़ने लगता है। तो फिर और अपने संपूर्ण आकार की ओर बढ़ने लगता है। इसलिए भी मकर संक्रांति का अत्यधिक महत्व माना जाता है। शास्त्रों के द्वारा देखें तो ऐसा कहा जाता है कि इस दिन भीष्म पितामह ने अपनी स्वेच्छा से अपने देह का त्याग किया था। उसके पीछे यह भी एक वजह है। कहा जाता है कि इस दिन जो आत्मा अपने देह का त्याग करती है वे सीधे स्वर्गलोक अर्थात देवलोक में पहुंचती है।
इस पर यदि आध्यात्मिक दृष्टि डालें तो हम देखते हैं कि अंधकार से प्रकाश की ओर जाना, अर्थात परमात्मा इस सृष्टि पर आते हैं एक देह का आधार लेकर इस कलयुगी दुख की दुनिया को, अंधकार की दुनिया को सोजरे में ले जाते हैं और सुखी बनाते हैं। उसका आधार ज्ञान अमृत को माना जाता है। वे अपने ज्ञान द्वारा अधर्मों का विनाश कर एक धर्म की स्थापना करते हैं और ऐसे धीरे-धीरे संसार का परिवर्तन होता जाता है। सतयुगी देवीय सृष्टि की स्थापना होती है। इसी का प्रतीकात्मक स्वरूप मकर सक्रांति के रूप में मनाया जाता है। जैसे जैसे मंद मन का अंधकार मिटता है, आत्मा का ज्ञान बढ़ता जाता है, तो देवताओं के समान नर नारायण बनने लगते हैं। इसी दिन तिल्ली व गुड़ के महत्व को अधिक माना जाता है। तिल्ली अर्थात कड़वाहट, कड़वाहट व गुड़ मिठास, तो कड़वाहट और मिठास को मिलाकर सभी लोगों को बांटा जाता है। तिल्ली के लड्डू खाए जाते हैं, जिसका यदि रहस्य हम जानें तो यही रहस्य निकालेंगे कि इस दिन जो अनेक संस्कार स्वभाव है वे आपस में मिलकर मिठास को प्राप्त करते हैं। जिस प्रकार तिल्ली को कड़वा माना जाता है और गुड़ को मीठा माना जाता है, ऐसे ही इस संसार में जब परमात्मा अवतरित होते हैं तो कुछ आत्माओं को सिलेक्ट कर गुड़ के समान बनाते हैं और जो कलयुगी आत्माएँ हैं वे तिल के समान कड़वी होती हैं। उनके संस्कार अलग होते हैं, इनके संस्कार अलग होते हैं। तो जब वे संस्कार आपस में मिलते हैं तो सभी एक लड्डू समान मीठे बन जाते हैं। तो इस दिन से जिस प्रकार तिल्ली के समान सूरज नारायण का आकार बढ़ता है, वैसे ही जो आत्माएँ परमात्मा पिता को पहचान लेती हैं वे आत्माएँ बूंद बूंद ज्ञान धारण कर सर्व आत्माओं के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रख अपनी श्रेष्ठ दृष्टि वृत्ति द्वारा भ्रष्ट सृष्टि को श्रेष्ठ सृष्टि बनाने की निमित्त बनती हैं और कलयुगी सृष्टि सतयुगी सृष्टि में परिवर्तित होने लगती है। इस त्योहार पर हम देखते हैं पतंग का भी महत्व माना जाता है।
इस दिन सूर्य की धूप ज़्यादा से ज़्यादा लेने के लिए खुले मैदान में पतंग उड़ाने की प्रथा चली आ रही है। पूरा परिवार साथ मिलकर इस त्योहार पर पतंग उड़ाते हैं और उमंग उत्साह से मनाते हैं। कई बड़े-बड़े मैदानों में बहुत लोग अनेक प्रकार की रंग बिरंगी ड्रेसें पहन अनेक प्रकार के रंग बिरंगी पतंगों को उड़ाते हैं। अलग-अलग कलर व डिजाइनों की पतंगें होती हैं और आपस में मिलकर यह त्योहार मनाते हैं, सूर्य की धूप लेते हैं। हम बच्चों के लिए इस त्योहार का ज्ञान की दृष्टि से महत्व समझें तो अनेक संस्कारों को मिलाकर एक बनाना, कड़वाहट को दूर कर मिठास लाना, बुराइयों को मिटाकर अच्छाइयों में परिवर्तित करना, ज़्यादा से ज़्यादा आत्माओं तक ज्ञान सूर्य अर्थात परमात्मा पिता का सच्चा सच्चा ज्ञान पहुंचाकर विश्व का परिवर्तन करना। और पतंग से यह भी महत्व लगाया जाता है कि जिस प्रकार पतंग हल्की होकर आकाश में उड़ती है, ऐसे ही हम आत्माएं जो इस देह में हैं, इस देह के संस्कारों में बंधी हुई हैं, इस देह के संबंधों में बंधी हुई हैं, इस देह के बंधनों में बंधी हुई हैं, उन बंधनों को, उन संबंधों को, उन रिश्ते नातों से न्यारे होकर एक पिता परमात्मा की याद में रहकर उपराम हो रहना। तो जब हम इस देह से, देह की दुनिया से, पुराने संस्कारों से, पुराने स्वभावों से मुक्त होने का पुरुषार्थ करते हैं, खुद को आत्मा निराकार समझते हैं, तो उस पिता परमात्मा अर्थात परम धाम में हम आत्माएं पहुंचती हैं और उस पिता परमात्मा से शक्तियां ग्रहण करती हैं। तो हम आत्माएं हल्की होकर पतंग के समान जब ही उड़कर अपने पिता के पास जा पाएंगी जब इस देह तथा देह के बंधन से न्यारी होंगी। तो इस सृष्टि पर परमात्मा का अवतरण होता है। परमात्मा पिता आकर यही ज्ञान देते हैं कि तुम आत्माएं निराकार हो, निराकार पिता परमात्मा की संतानें हो, आपस में सब भाई भाई हो, आपस में सभी एक दूसरे के प्रति शुभ भावना शुभ कामना रखो और मुझ पिता परमात्मा को याद करो, जिससे तुम्हारा कल्याण हो जाएगा, तुम मुक्ति जीवन मुक्ति को प्राप्त कर सकोगे।
इसी दिन हम देखते हैं भारत के उत्तर प्रदेश में यह त्यौहार खिचड़ी के रूप में मनाया जाता है। आज के दिन खिचड़ी खाने और खिलाने का प्रचलन है। खिचड़ी व तिलकुट इत्यादि से बनी चिक्की व मिठाइयाँ खाने के साथ साथ खिचड़ी व तिल का दान भी दिया जाता है। बिहार में मकर संक्रांति को खिचड़ी और मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। और यदि बंगाल में देखें तो इस पर्व पर गंगा सागर पर बहुत बड़े मेले का आयोजन होता है। यहाँ इस पर्व के दिन स्नान करने के बाद तिल दान करने की प्रथा है। कहा जाता है कि इसी दिन यशोदा जी ने श्री कृष्ण प्राप्ति के लिए व्रत रखा था। साथ ही इसी दिन माँ गंगा भागीरथ के पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम होते हुए सागर में जा मिली थी। इसी वजह से हर साल मकर संक्रांति के दिन गंगा सागर पर भारी भीड़ होती है, मेला लगता है, लोग स्नान कर तिल का दान करते हैं। महाराष्ट्र में इस त्योहार पर सभी लोग एक दूसरे को तिल और गुड़ देते हैं और कहते हैं, तिल गुड़द्या अणी गोड़ गोड़ बोले, यानी तिल गुड़ खाओ और मीठा मीठा बोलो। इसके अलावा इस दिन गुल नामक हलवे के बांटने की भी प्रथा है। तो ऐसे रंग बिरंगे त्योहार मकर संक्रांति की सभी भाई बहनों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। और हम यही आशा करते हैं कि सभी खुद को उस परमात्मा निराकार की संतान आत्मा अनुभव करें, खुद को आत्मा अनुभव कर सर्व को आत्मा अनुभव करें। तो जब हम उस पिता परमात्मा की संतान हैं, सभी आत्माएँ हैं, तो आपस में सभी भाई भाई हैं। तो उस अनुसार हम सब भाई भाई हैं। हम सभी एक दूसरे के प्रति शुभ भावना, शुभ कामना रखें, एक दूसरे से मीठे बोल बोलें, एक दूसरे को सुख दें। यही मकर संक्रांति त्योहार हमें सिखाने आता है। तो ऐसी आशा है। अच्छा, ओम शांति।